So hello everyone, JSSC GURUKUL के सभी मेंबर वासियों की तरफ से आप सभी को जोहार अभिनंदन व्यक्त करती। तो आज के इस मैराथन सेशन में आप सभी को हार्दिक अभिनंदन है। आज के इस सेशन यदि जो मैराथन सेशन करवाया जा रहा है, यदि इस कंप्लीट मैराथन सेशन को आप लोग बहुत ही अच्छे तरीके से यहाँ पे कंप्लीट सेशन को देखते हैं तो यहाँ से आप लोग का जो भी चार से पाँच प्रश्न जो सेक्शन ए झारखंड जीके का सेक्शन है वहाँ से एक भी प्रश्न आप लोग का छूटने वाला नहीं है। तो क्लास स्टार्ट करने से माता रानी का आशीर्वाद हम लोगों को साथ हमेशा बना रहे, साथ ही साथ आप लोगों के साथ भी बना रहे, ऐसी हम सरस्वती माता से साथ ही साथ श्री गणेश। तो चलिए आज के इस सेशन को हम लोग फाइनली श्री गणेश करते हैं। और हाँ, आप लोगों को इस अंतिम क्षण में ज़रा सा भी पैनिक ये सब नहीं होना है। आप लोगों ने जिस लेवल पर मेहनत किया है, जिस लेवल से आप लोगों ने मेहनत तैयारी की है रणनीति के साथ, वो तो आपका अपना ज़मीर खुद जानता है कि आप कितने मेहनत किए हैं कि नहीं किए हैं। आप लोगों का मेहनत हमेशा आप लोगों के साथ हमेशा बना रहेगा और इस एग्ज़ाम में भी आप लोगों का बना ही रहेगा। जिस प्रकार आप इस एग्ज़ाम के लिए डेडिकेटेड वे में तैयारी किए हैं उसका फल आप लोग को अवश्य मिलेगा। तो फाइनली चलिए हम लोग सेशन को प्रारंभ करते हैं। पहला प्रश्न जो कि झारखंड में कितने अनुमंडल हैं। पहला प्रश्न क्या है, झारखंड में कितने अनुमंडल है। तो झारखंड में कुल अनुमंडल की संख्या बात करते हैं रिसेंट समय में, तो कुल अनुमंडल की संख्या कितनी है, पैंतालीस। संख्या कितनी है, पैंतालीस। और जिस समय झारखंड राज्य का गठन हो रहा था पंद्रह नवंबर दो हज़ार ईस्वी में, उस समय झारखंड में कुल अनुमंडल की संख्या बात की जाए तो उस समय कुल अनुमंडल की संख्या तैंतीस थी। झारखंड राज्य गठन के समय भी याद करना है और रिसेंट समय में क्या डाटा है वो चीज़ भी आप लोग को याद करते हुए चलना है। अगला प्रश्न है, झारखंड में कितने प्रखंड है। झारखंड में कितने प्रखंड है, तो वर्तमान समय में झारखंड में कुल प्रखंड की संख्या बात करते हैं दो सौ चौंसठ। जिस समय झारखंड राज्य का गठन हो रहा था उस समय कुल प्रखंड की संख्या कितनी थी, उस समय दो सौ बारह। कहीं पे ये आप लोग का दो सौ दस भी देखने को मिलेगा। तो ये हम लोग को ऑप्शन के अकॉर्डिंग चलना है कि ऑप्शन किस प्रकार दिया जा रहा है। सो एक चीज़ आप लोग फिक्स डाटा याद कर लेना है, और यदि वो फिक्स डाटा नहीं, जैसे यहाँ पे वर्तमान समय में कुल प्रखंड की संख्या दो सौ चौंसठ है, मान लिया जाए दो सौ चौंसठ ऑप्शन में नहीं दिया है, दो सौ बासठ ऑप्शन में दिया है, तो इसके नज़दीक जो भी दिया रहेगा तो उसी को हम लोग को टिकआउट करना है। ये नहीं कहना है कि आंसर गलत है और उस क्वेश्चन को हम लोग को छोड़ करके है सो आ जाना है।
अगला प्रश्न है, झारखंड में कितने विधानसभा सदस्यों की संख्या है? झारखंड में कुल विधानसभा सदस्यों की संख्या वर्तमान समय में इक्यासी है। विधानसभा सदस्यों की संख्या इक्यासी, और ये भी आप लोगों का एससी, एसटी और यूआर जनरल कैटेगरी में इसे सीटों का भी यहाँ पे विभाजित किया गया है। एससी कैटेगरी में बात करते हैं विधानसभा सदस्यों की संख्या नौ, एसटी में विधानसभा सदस्यों की संख्या अट्ठाईस और जो बच गया चौवालीस ये आप लोग का जनरल कैटेगरी में। अगला प्रश्न है, झारखंड में कितने लोकसभा सदस्य की संख्या है? झारखंड में लोकसभा सदस्यों, चूँकि हाल में आप लोगों का लोकसभा चुनाव भी हुआ है तो हो सकता है कि इसकी संख्या भी पूछ लिया जा सकता है आप लोगों से। तो लोकसभा सदस्यों की संख्या अभी वर्तमान में झारखंड में कितनी है? चौदह। और इसे भी आप लोगों का, इसे भी डिवाइड किया गया है एससी सीट और एसटी सीट और यूआर सीट में। एससी का सीट बात करते हैं एक, एसटी का सीट बात करते हैं पाँच, और यहाँ पे आप लोग का जनरल कैटेगरी का बच जाता है आठ सीट। अगला प्रश्न है, झारखंड में कितने राज्यसभा सदस्यों की संख्या है? राज्यसभा, तो राज्यसभा सदस्यों की संख्या कितनी है? राज्यसभा सदस्यों की संख्या छः है। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं, झारखंड की विधायिका कैसी है? तो झारखंड की जो विधायिका है वो एक सदनीय है। विधायिका कैसी है? एक सदनीय। यहाँ पे सिर्फ आप लोगों का विधानसभा है। वहीं कुछ जिल राज्यों में बात करते हैं, झारखंड के कुल छः राज्यों में आप लोग का दो सदनीय है। दो सदनीय मीन्स विधानसभा भी है वहाँ पे और विधान परिषद भी है। बट उतना डीपली हम लोग को नहीं जाना है, सिर्फ इतना याद रखना है कि झारखंड की विधायिका है वह एक सदनीय विधायिका है। झारखंड का सबसे बड़ा संसदीय निर्वाचन क्षेत्र कौन सा है? तो झारखंड का जो सबसे बड़ा संसदीय निर्वाचन क्षेत्र है वह है पश्चिमी सिंहभूम। झारखंड का सबसे छोटा संसदीय क्षेत्र कौन सा है? सबसे छोटा संसदीय क्षेत्र चतरा। किस जनजाति का एकमात्र अस्तित्व केवल झारखंड में है? वह कौन सी जनजाति जो कि सिर्फ झारखंड में पाई जाती है? तो वह जनजाति है मुंडा जनजाति। झारखंड का सर्वोच्च शिखर कौन सा है? झारखंड का सर्वोच्च चोटी, सबसे ऊंचा शिखर कौन सा है? वह है पारसनाथ, जिसे हम लोग समेत शिखरजी के नाम से भी हम लोग जानते हैं। और ये झारखंड के आप लोग का गिरिडीह जिला में, कौन सा जिला में? झारखंड का ये गिरिडीह जिला में है। और इसकी विशेषता यदि हम लोग बात करते हैं, बराकर नदी के किनारे अवस्थित है। ये जैन धर्म के लिए ये तीर्थकर माना जाता है, जैन धर्म के लिए प्रसिद्ध स्थान है। और पारसनाथ की ऊंचाई बात करते हैं तो तेरह सौ पैंसठ मीटर, ये मीटर में हो जाता है। जब हम लोग फीट में बात करते हैं इसकी ऊंचाई तो चौवालीस अस्सी फीट, फीट में ऊंचाई हो जाती है चौवालीस अस्सी फीट। अगला प्रश्न है, झारखंड का सबसे गर्म जलकुंड कौन सा है?
झारखंड का जो सबसे गर्म जलकुंड है वह है सूर्य कुंड और ये झारखंड का आप लोग हजारीबाग जिला में अवस्थित है। कौन सा जिला में है? हजारीबाग जिला में। झारखंड की सबसे लंबी नदी कौन सी है? तो झारखंड की जो सबसे लंबी नदी है वह है दामोदर नदी। इसे ये दूसरे प्रश्नों के रूप में इस प्रकार पूछा जा सकता है, ध्यान से सुनिएगा। झारखंड की सबसे लंबी नदी, झारखंड की सबसे बड़ी नदी, झारखंड की सबसे प्रदूषित नदी, इन तीनों क्वेश्चन का आंसर होगा दामोदर नदी। दामोदर नदी का ओवरऑल लंबाई बात करते हैं तो वो है पाँच सौ बानवे किलोमीटर, बट झारखंड में इसका लंबाई है दो सौ नब्बे किलोमीटर। अगला प्रश्न है, झारखंड एकमात्र नदी, झारखंड की एकमात्र नदी जो कि स्वतंत्र रूप से समुद्र में गिरती है तो वह नदी है स्वर्णरेखा नदी। झारखंड का सर्वाधिक तीर्थ यात्री वाला शहर, तो झारखंड का जो सर्वाधिक तीर्थ यात्री वाला जो शहर है वह है देवघर शहर। झारखंड के किस स्थान पर औद्योगिक विकास केंद्र की स्थापना की गई है? औद्योगिक विकास केंद्र की जो स्थापना वो आप लोगों का बरही में किया गया है। झारखंड में राष्ट्रीय राजमार्गों की कुल संख्या कितनी लंबाई है? तो झारखंड में राष्ट्रीय राजमार्गों की कुल लंबाई कितनी है? राष्ट्रीय राजमार्गों की कुल लंबाई तैंतीस छियासठ। ये एक डाटा मोटा मोटी याद रखिएगा, यदि यही नहीं दिया रहेगा तो इसी के इर्द गिर्द में देखना है सबसे नज़दीकी डाटा कौन सा दिया गया है, उसी को टिकोट करना है। झारखंड में राजकीय राजमार्गों की कुल लंबाई कितनी है? तो बारह सौ बत्तीस किलोमीटर। झारखंड राज्य में कहाँ साइंस सिटी स्थापना की गई है? साइंस सिटी का स्थापना, तो साइंस सिटी का स्थापना कहाँ पे किया गया है? रांची में। झारखंड में दस लाख से अधिक जनसंख्या वाले दो नगर कौन से हैं? दस लाख से अधिक जनसंख्या वह है धनबाद और जमशेदपुर का। झारखंड में अधिसूचित प्रखंडों की संख्या कितनी है? तो झारखंड में अधिसूचित प्रखंडों की संख्या एक सौ इकतीस है। अधिसूचित प्रखंडों की संख्या एक सौ इकतीस। अब चलिए हम लोग दूसरे सेट की ओर हम लोग बढ़ते हैं। इस सेट को स्टार्ट करने से पहले मैं थोड़ा सा आप लोग को कुछ जानकारी देना चाहता हूँ। देखिए, झारखंड के जितने भी ज़िले हैं, झारखंड के जो चौबीसों ज़िले हैं, यहाँ पे जो सेक्शन ए है आप लोगों का, कौन सा सेक्शन है? Section A. Section A जिसमें कि झारखंड जीके के चार से पाँच प्रश्न आप लोगों के पूछे जाने वाले हैं, ये सभी का कॉमन रहने वाला है। तो ये जो क्लास है झारखंड के चौबीसों जिला के लिए ये क्लास है। बाद बाकी इसका जो सेक्शन बी आ जाता है जिसमें कि आपका अपना जिला से प्रश्न पूछा जाएगा, तो वहाँ पे आप लोगों का अपना जिला के विषय में पढ़ना है। लेकिन याद रहे ये जो झारखंड जीके सेक्शन है ये सभी का एक ही जनरल पेपर होने वाला है। दूसरा सेट का पहला प्रश्न, झारखंड की पूर्व से पश्चिम तक की चौड़ाई कितनी है? पूरब से पश्चिम इस प्रकार का इसका लंबाई पूछा गया है। तो पूरब से पश्चिम तक की लंबाई यदि हम लोग बात करते हैं तो वो कितना है? चार सौ तिरसठ किलोमीटर। कितना है? चार सौ तिरसठ किलोमीटर।
अगला प्रश्न है, झारखंड का क्षेत्रफल कितना है? तो झारखंड का जो कुल क्षेत्रफल है वह है उनासी हज़ार सात सौ चौदह किलोमीटर स्क्वायर। ये भी दो भागों में आप लोगों का विभाजित किया गया है, एक ग्रामीण क्षेत्रफल, एक शहरी क्षेत्रफल। ग्रामीण क्षेत्रफल कितना है? सतहत्तर नौ बाईस, ये गांव का क्षेत्रफल है। शहरी क्षेत्रफल है सत्रह बानवे किलोमीटर स्क्वायर। अगला प्रश्न है, झारखंड का क्षेत्रफल भारत के कुल क्षेत्रफल का कितना प्रतिशत है? तो झारखंड का क्षेत्रफल भारत के कुल क्षेत्रफल का टू पॉइंट फोर टू प्रतिशत है। क्षेत्रफल की दृष्टि से झारखंड भारत का कौन सा राज्य है? क्षेत्रफल की दृष्टि से झारखंड भारत का कौन सा राज्य है? तो क्षेत्रफल की दृष्टि से पंद्रहवां राज्य है। 2011 की जनसंख्या का अनुसार झारखंड का जनसंख्या कितनी है? तो झारखंड का ओवरऑल जनसंख्या तीन करोड़ उनतीस लाख अट्ठासी हज़ार एक सौ चौंतीस। झारखंड की जनसंख्या भारत की कुल जनसंख्या का कितना प्रतिशत है? तो झारखंड में जो आबादी निवास करती है वो पूरे भारत का 2.42% जनसंख्या है। जनसंख्या की दृष्टि से झारखंड भारत का कौन सा राज्य है? तो जनसंख्या की दृष्टि से झारखंड जो भारत का राज्य है वह है फोर्टीन्थ राज्य। झारखंड की कुल जनसंख्या में अनुसूचित जनजाति का प्रतिशत कितना है? अनुसूचित जनजाति मीन्स एसटी का प्रतिशत, तो एसटी का प्रतिशत है छब्बीस पॉइंट दो प्रतिशत। वहीं झारखंड की कुल जनसंख्या में अनुसूचित जाति, अनुसूचित जाति मीन्स कहने का तात्पर्य है एससी, एससी का कितना प्रतिशत है? बारह पॉइंट एक प्रतिशत। जनगणना 2011 के अनुसार झारखंड की जनसंख्या घनत्व कितना है? तो जनसंख्या घनत्व कितना है? फोर फोर्टीन, चार सौ चौदह। और जनसंख्या की दृष्टिकोण से भी झारखंड पूरे भारत में चौदह स्थान रखता है। जनगणना 2011 के अनुसार झारखंड के शिशु लिंग अनुपात कितना है? तो झारखंड का जो शिशु लिंग अनुपात है वह है नौ सौ अड़तालीस। और झारखंड का लिंगानुपात सिर्फ पूछा जाए तो वो है नौ सौ उनचास। शिशु लिंग अनुपात नौ सौ अड़तालीस और सिर्फ लिंगानुपात नौ सौ उनचास। प्रश्न है, झारखंड की कुल साक्षरता दर कितनी है? तो झारखंड की जो कुल साक्षरता दर है वह है sixty six point four zero प्रतिशत। अगला प्रश्न है, झारखंड की महिला साक्षरता दर कितनी है? तो झारखंड में महिलाओं का जो साक्षरता दर है वो है फिफ्टी फाइव पॉइंट फोर प्रतिशत, फिफ्टी फाइव पॉइंट फोर प्रतिशत। झारखंड की पुरुष साक्षरता दर कितनी है? तो झारखंड की जो पुरुष साक्षरता दर वह है सेवेंटी सिक्स पॉइंट एट प्रतिशत। झारखंड की कुल कितनी आबादी गांवों में बसती है?
तो झारखंड की जो कुल आबादी है उसका छिहत्तर प्रतिशत आबादी गाँवों में बसती है। अगला प्रश्न है, झारखंड की कुल कितनी आबादी शहर में बसती है? तो झारखंड की जो चौबीस प्रतिशत जनसंख्या है वो शहरों में निवास करती है। झारखंड में कुल मान्य अनुसूचित जनजाति कितनी है? तो झारखंड में कुल मान्य अनुसूचित जनजाति बत्तीस है। कितनी है? बत्तीस। अगला प्रश्न है, झारखंड में कितने प्रमंडल हैं? तो झारखंड में कुल प्रमंडल की संख्या बात की जाए तो पाँच। झारखंड राज्य के समय कुल प्रमंडल की संख्या कितनी थी? झारखंड राज्य गठन के समय कुल प्रमंडल की संख्या चार थी। झारखंड में कितने जिले हैं? तो झारखंड में कुल जिलों की संख्या बात करते हैं कितने जिले हैं? चौबीस जिले। बट जिस समय झारखंड राज्य का गठन हो रहा था उस समय जिलों की कुल संख्या कितनी थी? उस समय जिलों की कुल संख्या अठारह थी। तो चलिए इस प्रकार भी हम लोगों ने दूसरा सेट को कंप्लीट कर लिया। अब चलिए हम लोग नेक्स्ट तीसरे सेट की ओर हम लोग बढ़ते हैं। तीसरे सेट का पहला प्रश्न, निम्न में से किस प्रमुख व्यक्ति का संबंध झारखंड से नहीं है? इनमें से किस व्यक्ति का संबंध झारखंड से नहीं है? तो सचिन तेंदुलकर का संबंध झारखंड से नहीं है। झारखंड राज्य में पागल खाना कहाँ स्थित है? झारखंड राज्य में पागल खाना पागल खाना कांके रांची में अवस्थित है। झारखंड की मुख्य फसल कौन सी है? तो झारखंड की जो मुख्य फसल है वह है चावल। झारखंड की मुख्य फसल चावल। झारखंड सरकार को सर्वाधिक आय किस क्षेत्र से प्राप्त होता है? तो सर्वाधिक आय है यह खनन एवं सॉरी वाणिज्यिक कर से ज़्यादा आय प्राप्त होता है झारखंड सरकार को। झारखंड की अर्थव्यवस्था का मुख्य आधार क्या है? तो झारखंड की अर्थव्यवस्था का जो मुख्य आधार है वह है कृषि। कौन सी रेखा झारखंड से होकर के गुजरती है? तो झारखंड से होकर के गुजरने वाली जो रेखा है वह है कर्क रेखा। कौन सी रेखा? कर्क रेखा। झारखंड के कुल कितने राज्यों से घिरा हुआ है? झारखंड कुल कितने राज्यों से घिरा हुआ है? तो पाँच राज्यों से। I hope so कि झारखंड का मैप आप लोगों को याद होंगे। इस प्रकार का आप लोग सपोज that कि ये आप लोग का झारखंड का मैप है। इधर आप लोग का बिहार राज्य के साथ अपनी सीमा को साझा करता है, इधर वेस्ट बंगाल पश्चिम बंगाल के साथ, इधर आप लोग का आ जाता है उड़ीसा, यहाँ पे आप लोग का ये छत्तीसगढ़ के राज्य के साथ और यहाँ पे यूपी राज्य के साथ सीमा को साझा करता है। इस प्रकार राज्यों की कुल संख्या कितनी हुई? पाँच राज्यों के साथ झारखंड अपनी सीमा को साझा करता है। बिरसा मुंडा केंद्रीय कारा कहाँ अवस्थित है? तो बिरसा मुंडा केंद्रीय कारा ये आप लोग का रांची में अवस्थित है। जयप्रकाश नारायण केंद्रीय कारागार कहाँ अवस्थित है? जयप्रकाश नारायण केंद्रीय कारा ये आप लोग का हजारीबाग में अवस्थित है। झारखंड का प्रथम मुख्यमंत्री कौन है? तो झारखंड के जो पहले मुख्यमंत्री थे वो थे बाबूलाल मरांडी।
झारखंड का प्रथम राज्यपाल कौन है? तो झारखंड के जो पहले राज्यपाल हैं वो हैं प्रभात कुमार। झारखंड की सांस्कृतिक राजधानी है, जो झारखंड की सांस्कृतिक राजधानी है वो कौन सी है? देवघर। झारखंड की सांस्कृतिक राजधानी देवघर। झारखंड की कोयला राजधानी, तो कोयला राजधानी धनबाद है। झारखंड का अभ्रक राजधानी, झारखंड की जो अभ्रक राजधानी वह है कोडरमा। झारखंड की अभ्रक राजधानी कोडरमा। झारखंड का सबसे पूर्वी जिला, झारखंड के सबसे पूर्वी जिला, इसको भी आप लोग मैप में देख लीजिएगा। इस प्रकार सपोज that ये आप लोग का ये आप लोग एक मान लीजिए मोटा मोटी झारखंड का मैप। झारखंड का पूर्वी जिला पूछा है तो झारखंड का जो पूर्वी जिला है वो पाकुड़, और पाकुड़ आप लोग का यहाँ स्थित है। अगला प्रश्न है, झारखंड का तीन राज्यों से सटा जिला, झारखंड का तीन राज्यों से सटा जिला वो एकमात्र जिला गढ़वा जिला है। यहाँ जब झारखंड का मैप देखिएगा तो यहाँ पे आप लोग का अवस्थित है गढ़वा, और ये गढ़वा एक तो यूपी के साथ, एक इधर बिहार के साथ और एक इधर आप लोग का छत्तीसगढ़ के साथ यहाँ पे साझा करता है। तीन राज्यों के साथ एकमात्र जिला गढ़वा जिला। झारखंड का कौन सा जिला दूसरे राज्य से स्पर्श नहीं करता? तो दूसरे राज्य से स्पर्श नहीं करता वह जिला है लोहरदगा जिला। क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे छोटा जिला, तो क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे छोटा जिला वो हमारा रामगढ़ जिला है। क्षेत्रफल तेरह इकतालीस किलोमीटर स्क्वायर। दूसरे राज्य की सीमा को स्पर्श ना करने वाला जिला, तो दूसरे राज्य की सीमा को स्पर्श ना करने वाला जिला वो आप लोग का एक तो खूंटी जिला है और लोहरदगा। और झारखंड के दो ही ऐसे जिले हैं जो कि किसी अन्य राज्यों के साथ सीमा साझा नहीं करती हैं। दो राज्यों से स्पर्श करने वाला जिला सिमडेगा दो राज्यों से स्पर्श करता है, दुमका भी करता है, सरायकेला भी, यानी कि ये सभी इस प्रश्न का सही आंसर हो जाएगा। अब चलिए हम लोग अंतिम सेट की तरफ बढ़ते हैं, उस सेट में भी हम लोग देखते हैं। और यकीन मानिए ये जो सेक्शन ए है झारखंड जीके का सेक्शन, जो कि चार पांच प्रश्न पूछे जाने वाले, इन्हीं प्रश्नों में पूछे जाएंगे। पहला प्रश्न है, झारखंड राज्य का गठन कब हुआ? तो झारखंड राज्य का गठन पंद्रह नवंबर दो हज़ार ईस्वी में, पंद्रह नवंबर दो हज़ार ईस्वी में। झारखंड भारत का कौन सा राज्य है? झारखंड भारत का कौन सा राज्य है? तो ये भी आप लोग को ऑप्शन के अकॉर्डिंग ही चलना है।
झारखंड भारत का जो राज्य है वो है अट्ठाईसवां राज्य, बट यहाँ पे ऑप्शन में तो नहीं दिख रहा है, तो उस कंडीशन में क्या मारना है, सत्ताईसवां मारना है। झारखंड किस राज्य से कट करके बना है? ये झारखंड है जो कि बिहार राज्य से कट करके बनाया गया है। बिहार के कितने प्रतिशत भूभाग को काट करके झारखंड राज्य का निर्माण किया गया है? तो बिहार के एग्जैक्ट यदि हम लोग बात करते हैं तो forty five point eight zero प्रतिशत, पैंतालीस पॉइंट एट जीरो प्रतिशत इतने भूभाग को काट करके आप लोग का झारखंड राज्य का निर्माण किया गया है। यदि देखिए पॉइंट ये सब में नहीं रहता है, डायरेक्ट पैंतालीस, छियालीस, सैंतालीस इस प्रकार रहता है, तब जा कर के आप लोगों को फिर छियालीस टिकोट करना है। अगला प्रश्न है, झारखंड की राजधानी कहाँ है? तो झारखंड की जो राजधानी है वो है रांची। झारखंड की औद्योगिक राजधानी कहाँ है? झारखंड की औद्योगिक राजधानी औद्योगिक राजधानी जमशेदपुर है। झारखंड का उच्च न्यायालय कहाँ अवस्थित है? तो झारखंड का जो उच्च न्यायालय है वो आप लोगों का रांची में ही अवस्थित है। अगला प्रश्न है, झार रांची उच्च न्यायालय की स्थापना कब हुई? तो रांची उच्च न्यायालय की स्थापना 2000 ईस्वी में हुआ। देश के उच्च न्यायालय में झारखंड उच्च न्यायालय का स्थान कौन सा है? तो देश के उच्च न्यायालयों में झारखंड का स्थान है इक्कीसवां। झारखंड का राजकीय दिवस कौन सा है? झारखंड का जो राजकीय दिवस हुआ है पंद्रह नवंबर। झारखंड का राजकीय पशु कौन सा है? राजकीय पशु, झारखंड का राजकीय पशु हाथी। झारखंड का राजकीय पक्षी कौन सा है? तो झारखंड का जो राजकीय पक्षी है, राजकीय पक्षी वह है कोयल। झारखंड का राजकीय वृक्ष कौन सा है? झारखंड का जो राजकीय वृक्ष हुआ है साल। झारखंड का राजकीय पुष्प कौन सा है? राजकीय पुष्प, तो राजकीय पुष्प पलाश है। झारखंड का राजकीय भाषा कौन सा है? झारखंड की राजकीय भाषा की यदि हम लोग बात करते हैं वह है हिंदी भाषा। और झारखंड की द्वितीय राजकीय भाषा वह है उर्दू। पहली राजकीय भाषा हिंदी, द्वितीय राजकीय भाषा उर्दू। झारखंड भारत के किस भाग में अवस्थित है? झारखंड भारत के किस भाग में अवस्थित है? उत्तर पूर्वी भाग में अवस्थित है। यदि यहीं यहाँ पे आप लोग का भाग ना पूछ करके पूछता कि किस गोलार्ध में अवस्थित है, किस गोलार्ध में, तब उत्तरी गोलार्ध सही आंसर हो जाता। झारखंड की आकृति कैसी है? तो झारखंड की जो आकृति है वो है चतुर्भुजाकार की आकृति। झारखंड का उत्तर से दक्षिण तक की लंबाई कितना है? किधर? उत्तर से दक्षिण, ये हो गया उत्तर से दक्षिण, तो इसका लंबाई कितना है? 380 किलोमीटर। पूरब से पश्चिम चार सौ तिरसठ किलोमीटर। सो 380 इस प्रश्न का सही आंसर।
बस कुछ दिन की बात है। इसी प्रकार जितना भी समय आप लोग का एग्जामिनेशन में बचा हुआ है, अच्छे से समय व्यतीत कीजिए। जितना दिन भी समय है, इसमें नकारात्मक नहीं सोचना है कि बस दो दिन बचा है कि सप्ताह दिन बचा है, महीना दिन बचा है, आखिरकार तैयारी कैसे होगी। उस तरीके से सोचिएगा तो जो भी दिन बचा हुआ है वो भी दिन आप लोग का ख़राब चला जाएगा। तो आप उन बीते दिनों को याद कीजिए। पता है कि मैक्सिमम छात्र यहाँ पे किसान घर से ही, मिडिल इस गांव घर से ही संबंध रखने वाले हैं। तो आप उन पुराने बीते दिनों को याद कीजिए। क्या आपको अभी तो मौसम पता ही है, खेती बाड़ी का दिन भी आ चुका है, तो क्या हर वर्ष की भांति आपको उसी तरह से कोड़ी पछाड़ करना है, बादाम मकई इस प्रकार कोड़ते रहना है कि आपका जो भी बचा दिन बचा समय है इसमें एक अच्छा तरीके से जो भी समय बचा है, जिसके पास जितना भी समय बचा है कि उसमें आप थोड़ा सा डेडिकेशन के साथ तैयारी करके आप इन दिनों को बदलना चाहते या फिर नहीं बदलना चाहते हैं। आप अपने जो भी जितना भी कार्यकाल जीवन है उसमें एक ख़राब से ख़राब दिन कैसे व्यतीत हुआ है उस दिन को याद कीजिए। वो दिन आपको काफ़ी मोटिवेट करेगा जो भी बचे दिन है इसमें एक डेडिकेशन के साथ पढ़ने के लिए।